एक नई किसम की राज़ीदी की आज शुरुआत हो रही है ये देश के लिए बहुत शुब चीज है ये देश के लिए बहुत शुब संदेश है दिल्ली फतह के बाद अर्विंद केजरिवाल की जबान से निकले शब्दों बहुत बड़ा मैसेज छुपा हुआ है केजरिवाल का अगला लक्ष दिल्ली से बाहर निकल कर दूसरे राजियों में भी आम आदमी पार्टी को पहुँचाना है क्या अगले साल बंगाल इलेक्षन में भी केजरिवाल कूदेंगे लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने जा रहे केजरिवाल का हौसला भलंद है दिल्ली में उन्हें सत्तर में से बासट सीटें हासल राश्टोवाद और हिंदू मुसल्मान के मुद्बे पर केजरिवाल का चेहरा और काम भारी बढ़ा लगातार दो बार मुधी लहर को रोकने में कामियाब रहे केजरिवाल को अब राश्ट्रिय नेता के तौर पर देखा जाने लगा है आम आदमी पार्टी ने अलान कर दिया है कि केजरिवाल मौडल ही देश में विक्ट्री का नया मौडल है देश की राजनीती के लिए सबसे बड़ा मैसेज ये है कि काम के नाम पर भी वोट पर सकता है काम के नाम पर भी चुनाओ जीते जा सकते है इस राजनीती से सबसे बड़ा संदेश ये जाएगा कि नेताओं को जनता के प्रति जवाब दे होना चाहिए और पांस साल में उन्होंने क्या किया है इसका रिपोर्ट कार्ट जारी करना चाहिए अगले पांस साल वो क्या करेंगे ये बताना चाहिए केजरिवाल ने मोदी से लड़ने का फॉर्मूला ढूर लिया है मोदी को हराना है तो उन्हीं की स्टाइल में लड़ना होगा मोदी विरोधी मोर्चे के निताओं के साथ अब वो हाथ मिला कर नहीं खड़े होगे उन्हें जिस से मिलना होगा अकेले मिलेंगे संडे को केजरिवाल तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की रिष्टपत लेने जा रहे है और इंडिया टीवी को पक की जानकारी मिली है कि केजरिवाल इसमें किसी दूसरी पार्टी के निता को नहीं बुला रहे है दिल्ली के मुख्ध मंत्री अर्विंद केचरिवाल सपत ग्रहन समा रहो संडे हो रहा है और किसी राजनेता और अपोजिशन लीडर चीफ मिनिस्टर कोई नहीं आ रहा है किसी को अमंत्र नहीं किये क्यों क्या ये सिस्टाचार के उलंगन है क्या जो परंपरा चल रहा था साथ और सुनिये पीछे राज क्या है पिछले कुछ महीनों में केचरिवाल एंटी मोधी मोर्चे के मंच पर कई बार खड़े देखे लेकिन अब केचरिवाल ने इससे तौबा कर लिया राम लीला मैदान में केचरिवाल सिर्फ जनता के सामने शपत लेंगा केचरिवाल के कोई नेता नहीं होगा अब देख सकते हैं हमारे पीछे नॉर्थ ब्लॉक है साउध ब्लॉक है इस बार केचरिवाल जी दिल्ली चुनाओं में नफरत के राजनीती सेंटर के साथ भी नहीं किया और कोई कॉन्फरेंटेशन के पॉलिटिक्स जब चुनाओं के पहले नहीं क करना चाते हैं opposition consolidation दिखाना ओल इंडिया पॉलिटिक्स शुरू कर देना यह नहीं करना चाते हैं क्योंकि केचरिवाल जी कह रहे हैं कि हमने बारानसी में मोदी जी के खिलाब भी जो चुनाओं लड़ा था वो मेरा गलती था और अभी दिल्ली में concentrate करना चाते हैं विकास के देखते हैं ममता बैनर जी से लेकर स्टैलिन तक लोग आ जाते हैं राहूल गंधी को भी बुला लेते हैं इस बार वो परमपरा खतम कर दिया है केचरिवाल जी शपत ग्रहन में दूसरे नेताओं को न बुलाने को लेकर जब हमने सीधे आम आदमी पार्टी से सवाल किया तो क्या जवाब आया सुनिये एक फैसला आप लोगों ने लिया है कि सपत ग्रहन में दिल्ली की जनता और दिल्ली के जो नेता हैं उनको हम बुलाएंगे दूसरे राजजी के लोगों को नहीं बुलाया जागा या कि सीम को नहीं बुलाएंगे क्या आपको नहीं लगता कि अगर राश्ट्रे फलक पे आपका विस्तार होगा तो ऐसे में सही होगी हो कि जुरत पड़ेगी तो वो एक अच्छा मौका था ये जानते हुए कि अरविंद केजरिवाल भी कई मंच पे गया है कई जेगा सपत ग्रहन में गया है केजरिवाल का संदेश क्लियर है मोदी का विरोध करके वो आगे नहीं बढ़ेंगे वो जो करेंगे अकेले दम पर करेंगे अपनी खीची लकीर पर आगे बढ़ेंगे ख़बर ये भी है कि शपत के दिन केजरिवाल प्रधान मंत्री मोदी से भी मिलने वाले है सपत गरहन समारों के पहले केजरीवाल जी मोदी जी से मिलना चाते हैं और केजरीवाल जी प्रधान मंत्री के दप्तर में संदेज भेजा कि हम मिलना चाते हैं और अशीरवाद लेना चाते हैं आपसे प्रधान मंत्री जी के जो अफिस है वहाँ से के सीएम केजरिवाल को बताया गया है कि अभी नहीं सपत गरहन के बाद हम मिलेंगे क्यों ऐसे स्ट्रेटिजी ले रहे है केजरिवाल जी? और चाते हैं सहयत के साथ दिल्ली जो है उसके जो विकास के इशु में आगे बढ़े जो पहले किया था केजरिवाल जी वो जो गलती वो मिस्टिक दुबरा नहीं करना चाते है अभी केजरिवाल का पूरा फोकस फिलहाल शपत पर है लेकिन शपत से पहले उनके निताओं ने साफ कर दिया है कि केजरिवाल यहीं पर नहीं रुकने वाले इंडिया लेवल की पॉलिटिक्स के लिए तैयारी पूरी है इंडिया टीवी ने जब केजरिवाल के निक्स्ट प्लैन पर डारेक्ट आम आद्धी पार्टी के सांसत और केजरिवाल के करीबी संजे सिंग से सवाल पूछा तो जवाब में विस्तार के संकेत साफ एक राजनीतिक पार्टी है हम लोगों की तो निश्चित रूप से हम लोग अपनी पार्टी के संगठन मजबूत करेंगे ही करेंगे हर राज्य में करेंगे लेकिन चुनाओ कहां लड़ना है नहीं लड़ना है इस पर अंतिम फैसला केजरिवाल जी और सीस नेतर तुलेगा सिर्फ संजे सिंग नहीं आमाद्नी पार्टी के दूसरे नेता भी खुलकर बोल रहे हैं कि केजरिवाल सिर्फ दिल्ली नहीं बलकि देश के नेता है अब खतम हो जाएंगी, उनका मिनाश शुरू हो गया है इरादे क्लियर है केजरिवाल अब रुकने वाले नहीं है दिल्ली मॉडल अब देश का मॉडल बनाया जाएगा ब्याहर से लेकर बंगाल तक आम आद्वी पार्टी का जंडा बुलंद करने की तैयारी शुरू हो चुकी है केजरिवाल के पॉलिटिकल विस्तार का उद्धोश हो चुका है पार्टी जोश में है महा सदस्यता अभ्यान चलाकर देश भर में लोगों का मन टोलने की कोशिच की जा रही है ताकि पता लगाया जा सके कि आम आद्मी पार्टी से जुड़ने के लिए लोग कितने लालाइत है पार्टी ने एक मोबाइल नमबर जारी करके मिस्स कॉल देकर सदस्य बनने की महिम छेड़ी आम आद्मी पार्टी ने दावा किया है कि 24 घंटे में 11 लाक नए सदसे बने अभी तो हम लोग पूरा फोकस दिली के चुनाओं पे रखे हुए थे पार्टी संगठन जहां जहां हमारा होगा उसके बारे में पार्टी का सीस नेत्र तो तैं करेगा कहा हमें जाना है नहीं जाना है उसके बारे में तो अंतिम फैसला केजरिवाल जी के साथ मिल बैटके तब लोग तैं करेंगा हाँ ये जरूर है कि राजनितिक दल है हमारी पार्टी है तो चुनाव आने के परिणाम आने के बाद निश्चित रूप से एक नई उर्जा का संचार लोगों में होता है तो हम में मर्सी भी अपनी सुरू करें हुए केजरिवाल अगले पांच साल में क्या-क्या करने वाले हैं इसकी एनलेसिस करने से पहले ये देख लीजिए कि केजरिवाल की पार्टी का चुनावी उतिहास अब तक कैसा रहा है 2013 में आम आद्मी पार्टी ने पहली बार दिल्ली विधान सभा का चुनाव लड़ा और 32 सीट हासिल की 2014 में लोग सभा चुनाव में केजरिवाल की पार्टी 434 सीटों पर लड़ी लेकिन सिर्फ 4 सीटों पर जीत मिली 2015 में आम आद्मी पार्टी ने दिल्ली विधान सभा का चुनाव लड़ा और 70 में से 60 सीटे हासिल कर ली 2017 में आम आपनी पार्टी ने पंजाब में विधान सभा का चुनाव लड़ा और 20 सीट पर जीत नृ Baldwin 2019 के लोग सभा चुनाव में केजरिवाल की पार्टी 40 सीट पर चुनाव लड़ी और सिर्फ एक जीध पाई 2020 में केजरिवाल की पार्टी को दिल्ली विधानसफा चुनाओ में लगातार दूसरी बार बंपर भधुमत भिला लेकिन अब दिल्ली में बड़ी जीत ने केजरिवाल को फिर से देश की राजनीती करने के लिए टौनिक दे दिया है केजरिवाल के सामने फिलहाल बिहार है जहां इस साल अक्टूबर में चुना हो सकते हैं यह वही बिहार है जहां कि कददावर नेता लालू जेल में है और पिछली बार लालू के साथ चुनाव लड़ने वाले नितीश कमार बीजेपी के खेमें लेकिन यह तस्वीर आपको दोबारा देखने को नहीं मिलेगी जब लालू और केजरिवाल साथ थे अब केजरिवाल बिहार में इंडिये के खलाफ लालू की जगह लेने की खुआश रखते हैं बिहार में बीजेपी और नितीश का गड़ बंधन है आरजेडी और कॉंग्रिस मिलकर चुनाव लड़ रहें लालू यादव जेल में और तेजस्वी के पास आरजेडी की कमान AIMIM के OAC भी बिहार में जोर लगा रहें केजरिवाल बिहार में हिंदू वोटों के साथ मुसल्मान वोटों की पसंद बन सकते अगर आम आदमी पार्टी बिहार चुनाव में कूदी तो क्या अरविंद केजरिवाल दिल्ली वाला फॉर्मूला ही बिहार में आजमाएंगे मुसल्मानों के बीच तेजस्वी यादव का वो रुतबा नहीं जो लालू यादव को हासी है नितिश कुमार भले ही बीजेपी के साथ लेकिन मुसल्मानों की बीच तुनकी बड़ी पैट है जाहिर है कि मुसल्मान वोटर में केजरिवाल सेथ लगा सकते है हिंदी के लोगों ने अब संदेश दे दिया कि बोर्ट उसी को जो स्कूल बनवाएगा बोर्ट उसी को जो मुहल्ला क्लिनिक बनवाएगा बोर्ट उसी को जो 24 घंटे बिजली देगा बोर्ट उसी को जो सत्ती बिजली देगा घर-घर को पानी देगा हमारे मुहले में तड़क बनवाएगा दोस्तों यह एक नई किसम की राज़ीती है केजरिवाल बिहार में भी ये बात समझा सकते हैं कि जब दिल्ली में फ्री बिजली पानी है तो बिहार में क्यों नहीं हो सकता केजरिवाल की पार्टी की पास फंड भी है और कारेकरताओं की फौज भी अगर आम आदमी पार्टी बिहार में लड़ती है तो सवाल ये है कि बिहार में केजरिवाल अकेले लड़ेंगे या फिर गटबंधन करके क्या बिहार में केजरिवाल और OEC का गटबंधन देखने को मिल सकता है लालू की पार्टी से केजरिवाल अलायंस नहीं कर सकते क्योंकि लालू भृष्टाचार के दोश में जेल में है असदू दीन OAC लंबे समय से बिहार में भी सक्री है कुशन गंज में उनकी बड़ी रैलियां हो चुकी है मुसल्मानों के बीच OAC खासे लोकप्री हो रहे है अगर केजरिवाल और OAC की जूड़ी मिलकर बिहार में लड़ती है तो ये गड़बंधन कमाल कर सकता है बिहार में मुसलिम अबादी करीब 17 फीज़ दी है साथ ही अरविंद केजरिवाल हनुवान मंदिर गए हनुवान चालिसा गए वंदे मात्रम और भारत माता की जै के नारे लगाते दिखाई दी यानि अरविंद केजरिवाल ने साथ साथ सौफ्ट हिंदुत्व का कार भी खेला भारत मता की है इंकलाथ वंदे दिल्ली में केजरिवाल ने अरबन अपर क्लास, मिडिल क्लास हिंदू को अपने साथ चुड़ा और मुसल्मान अपने आप ही बीजेपी विरोध के कारण उनसे जुड़ गया यही रणनीत केजरिवाल बिहार में भी अपना सकते हैं आपको लगता है कि आपका ये मॉडल बिहार जैसे राजी में ज्यादा कारण सावित होगा मैं तो आपको बता रहा हूँ कि पूरे देश में कारण सावित होगा इसलिए कारण सावित होगा कि आज जैसे दिल्ली है दिली पूरे इंडिया को रिप्रेजनٹ करता है यहां पर हर राजिके लोग आके रहते है और अगर यहां एक मैंडियट मिला है तो आप एक कह सकते हैं कि मिली जुली संस्कृती आप प्रवासी जो प्रवासी भाई जो बाहर से आके रहते हैं यहां पर उन सब की ये राय है उनका ये मत है कि देस में काम के उपर राजनीती करने चाहिए आम आदमी पार्टी के पॉलिटिकल विस्तार पर केजरिवाल ने अपनी जबान से अब तक कुछ नहीं कहा उनके सामने फिलहाल दो विकल्प में या तो नवीन पतनायक की तरह सिर्फ अपने राजनी तक सीमित हो जाए या अगले पांच साल राश्ट्री राजनीती करके खुद को मोदी के खिलाप सबसे बड़ा चेहरा बनाए केजरिवाल इसकी कोशिश पहले भी कर चुके हैं कभी वो करनाटक में H.D. कुमार स्वामी के शपत ग्रण में मोदी विरोधी नेताओं की भीड का हिस्सा बने तो कभी वो मोदी की कटर विरोधी ममता के साथ नजर आए लेकिन 2015 से 2020 के बीच यमना में बहुत सारा पानी बह चुका है ऐसे में केजरिवाल भी बदल चुके हैं वो अब सीधे मोदी से मोर्चा नहीं लेना चाहते इसलिए वो नवीन पतनायक को अपना राजनीतिक आदर्श बना सकते नवीन पतनायक का जिक्र यहां इसलिए क्योंकि नवीन पतनायक ने कभी ओडिशा के बाहर पैर जमाने की नहीं सोची नवीन पतनायक कभी एंटी मोदी मोर्चे के साथ नहीं दिखे मोदी विरोध की राजनीति नहीं की सिर्फ ओडिशा की बात की अपने काम पर चुनाव रहा पटनायक सिर्फ अपने ही स्टेट में खेले दिल्ली का सपना नहीं देखा लेकिन अरविंद केजरिवाल नमीन पटनायक नहीं है केजरिवाल एक्शन में रहना और दिखना पसंद करते हैं उनके नौकरी के दिन हो या अंदोलन के या फिर सियासत के केजरिवाल को चर्चा में रहना पसंद है ऐसे में उनके अगले पांच साल के प्लैन पर जो अटकले लग रही हैं वो सच साबित हो सकती शपत के बाद केजरिवाल की राजनीति का विस्तार तैह है केजरिवाल के अगले पांच साल के प्लैन में हिंदू वादी राजनीती भी शामिल है अब तक बीजेपी मुस्लिम तुष्टी करण का शोर मचाती थी लेकिन अर्विन केजरिवाल हिंदू तुष्टी करण की रहा पर जाते दिख रहे हैं दिल्ली में हनुमान और मुसल्मान का प्रयोग सिर्फ संयोग नहीं था केजरिवाल ने बड़े हिंदू वोट बैंक में सेंध लगाई जिसका असर बिहार और बंगाल के चुनाओं में दिखना तै है क्या दिल्ली में केजरिवाल की जीत हिंदुत्व की जीत है क्या दिल्ली ने हिंदुत्व की राजनीति का नया चेहरा देखा क्या इस हिंदुत्व के सहारे केजरिवाल देश में कोई बड़ा करिश्मा दिखाएंगे ये वो जरूरी सवाल है जो अब पूछे जाने जरूरी है क्योंकि जीत का उफान थम रहा है विशलिशन का दौर चल रहा है वहां भी जो हार गए वहां भी जो जीत गए केजरिवाल सरकार बनाने के मन्थन में जुटे है मगर दिल्ली में उनकी जीत के साथ हिंदुत्व की नई राजनीति का आगाज हो चुका है जी हैं आप यकीन करें या न करें आज केजरिवाल हिंदु वादी राजनीति का नया चेहरा है ये न सौफ्ट हिंदुत्व है न हार्ड हिंदुत्व है ये ओरिजिनल हिंदुत्व है अब तक देश में तमाम सियासी दल मुस्लिम तुष्टिकरन की राजनीति करते रहे इफ्तार पार्टियां करते रहे, ईद की सिवईयां खाते रहे, टोपियां और गमछे पहनते रहे बीजेपी ने इस तुष्टी करण की राजनीत को निशाना बनाया पार्टी को इस आक्रामक्ता का फायदा मिला 2014 के बाद मुसल्मान देश की राजनीत में लगभग इर्रेलेवेंट हो गए उनका तुष्टी करण जीत की गारंटी नहीं रहा, बस मुसलिम फैक्टर की सीटों पर ही उन्होंने जीत दर्ज कराई वाजम खान हो या असदु दीन ओवैसी देश की राजनीती में हासिये पे चले गए मुसल्मानों की कसक को अरविंद केजरिवाल ने पकड़ ली अरविंद केजरिवाल को पता था कि उनको जब भी सहनबुथी का मजबूत हाथ मिलेगा वो चले आएंगे मुसलिम वोटर्स पहले ही कॉंग्रेस के हाथ से बहुत निराश हो चुके थे निराश भी इतना कि कॉंग्रेस के दिगज मुसलिम लीडर्स बुरी तरह से हार गए कईयों को तो अपने दिस्टेंट फैमिली का वोट तक नहीं मिला इसलिए इस चनाओ में अर्विंद केजरी वाल हिंदू तुष्टे करण का खिला खेल खेल रहे थे हंदू तुष्टे करण कहना और सुनना भले ही आपको अजीब लगे लेकिन केजरी वालने किया हिंदू तुष्टी करण के इसे बस चंद मोटी बातों से समझ लिए केजरिवाल ने मुस्लिम बहुल इलाकों का दोरा तक नहीं कि मुस्लिम इलाकों में जाने से बीजेपी को सीधे अटैक का मौका मिलता मुफ्त बिजली पानी से खुश हिंदू वोटर भी बिदख सकता था इसलिए नागरिक्ता संशोधन कानून पर भी केजरिवाल खुल कर सामने नहीं आए शाहिन बाग की औरतों के पास तो बार बार उकसाने के बाद भी नहीं गए रहा हनुमान चालीसा और हनुमान मंदिर तो उसने केक पर क्रीम का काम किया अर्विंद केजरिवाल ने समझ लिया था कि बीजेपी का मकाबला इसी तरीके से किया जा सकता है अब तो उनकी पार्टी के नेताओं के जबान सुन लीजिए वहां भी रामायड ही टपकती है प्रामन मंधमी तो अब ईंको कम हनुमान जी के बारे में मजाओं कूं उटा रहा है प्यार ने नारा दिया चलो चले मॉधी के साहथ तब ही केजरी बाल और उनके रणे नीतिकारों ने समझ लिया था यब उनका मकाबला किस से है? उन्हें किस ग्लैडियेटर के सामने ढखेल दिया गया है? तब ही ये तैह हो चुका था कि अब आम आदमी पार्टी को हिंदू और हिंदुत के करीब रहना है, मुसल्मानों से दूर ही दिखना है सवाल ये उठता है कि मुसल्मानों ने आम आदमी पार्टी के काम और अरविंद केजरिवाल के नाम पर एक तरफा वोटिंग कैसे की? हम आपको ये पहले ही बता चुके हैं कि अरविंद केजरिवाल जानते थे कि मुसलिम मद्दातों की कसक क्या है और उनकी मजबूरी क्या है? ऐसे में अपनी पार्टी के मुसलिम लीडर्स को ये जम्मेदारी दी कि अपने समुदाई के वोटरों को समझाएं इसका एक बड़ा उदारन है उखला के विधायक अमानतुल्ला खान शाहिन वाग में तमाम उनके वलंटियस आज काम कर रहे हैं इसके साथ ही मुसलिमानों ने पार्टी के बरे नेताओं से जान बुझ कर दूरी बना के रखी और छे साल बाद यही वज़ा है कि आज वो ये समझ रहे हैं कि राजनीती में अब वो कटे कटाए या अलग थलग नहीं है मोदी हिंदुत की राजनीती का सबसे बड़ा चेहरा है इस पर पहले दिन से कोई सवाल नहीं उन्होंने गुझराथ से लेकर दिली तक खुद को एक ऐसे लीडर के तौर पर पेश किया जो हिंदुों के अधिकार और हिंदुों के हिद की बात करेगा उन्होंने विकास और हिंदुत की राजनीती का जो मिक्श्चर बनाया उसका कोई तोड़ नहीं था लेकिन मोदी शाह की जोड़ी का हिंदुत आक्रामग है मसलन यूपी में बीजेपी ने 2017 में 300 से ज्यादा सीटें जी थी यूपी में मुसल्मानों की तादाद 18,50 से ज्यादा है मगर बीजेपी ने एक भी मुसल्मान केंडिडेट को टिकट नहीं दिया दिल्ली में बीजेपी ने भी यही किया बलकि योगी को प्रचार के लिए भी बुलाया मुसल्मान से दूरी बनाये रखने का ये मोदी शाह का तरीका था मगर केजरिवाल ने दूरी बनाने के बावजूद पांच मुसल्मानों को टिकट दिया ये पांचों कैंडिडेट बंपर वोटों से जीत दर्ज कराने में काम्याब रहे दरसल केजरिवाल मुसल्मानों की मजबूरी समझ रहे थे और मुसल्मान केजरिवाल की इसलिए अरविंद केजरिवाल आसानी से दिल्ली में बजरंगी आईजान बन गए इसमें कोई दोराई नहीं है कि अरविंद केजरिवाल की जरासी चूक हिंदू बोट बैंक को बीजेपी के पाले में गोल बंद कर देती इसलिए अरविंद केजरिवाल ने हनुवान भच बनकर हिंदू वोट बैंक को बड़ी चलाकी से डिवाइड कर दिया और मुसलिम वोट बैंक पहले से ही उनके पाले में था वो भी एक मुस्त जिसकी वज़े थी CAA और NRC इसलिए दिल्ली की जैनता को अरविंद केजरिवाल के हिंदुबाद पर भरोसा हो गया वो भी आसानी से हिंदुवात पर भरोसे की बात चली है तो आईए राहुल गांधी का विजिक्र कर ले 2014 में मोधी के आने के साथ ही राहुल गांधी को अपनी कमी का हैसास हुआ राहुल गांधी की रणनीती में परिवर्ता नाया के दारनाच की आत्रा से लेकर गुजरात और करनाटक तक मंदिर दर्शन है मगर कॉंग्रेस को इन राजियों में जो फायदा हुआ वो जनेव धारी राहुल से नहीं हुआ राहुल का हिंदुद तो भरोसा नहीं जगाता बलकि कॉस्मेटिक दिखता है राहुल की पूजा अर्चना भी बहुत सिखाई हुई लगती है मगर केजरिवाल का हिंदु स्वाभाविक दिखता है जिसे बजरंग बली की जय कहना आता है और हरुमान 40 भी आता है बहराल आई ये अवांकडों के जरीए बताते हैं कि हिंदु के जरीवाल ने दिल्ली में बीजेपी के किस वोटर को अपनी और खीचा 2013 के विधान सवाचुनाओं में बीजेपी को 32 फीजदी वोट मिले 2015 के विधान सवाचुनाओं में फिर बीजेपी को 32 फीजदी ही वोट मिले 2020 के चुनाओं में सारा दम लगाने के बावजूद बीजेपी को मिले तकरीबन 38 फिस्दी वोट 2014 के लोगसभा चुनाओं में बीजेपी के वोट सीधे बढ़कर 44 फिस्दी हो गए थी 2014 के लोगसभा चुनाओं में उसके सामने मोदी जैसा मजबूत चेहरा था 2019 के लोगसभा चुनाओं में ये आंकड़ा 50 फिस्दी को पार कर लिया साफ है जब सामने मोदी होते हैं तो बीजेपी के 15 से 20 फिस्दी वोट बढ़ जाते हैं लेकिन जब मोदी सामने नहीं होते कहानी वापस लोट कर 32 से 38 फिस्दी पर आ जाती है यानि जब विधान सभा में केजरिवाल सामने होते हैं तो ये 15 से 20 फिस्दी वोटर आम आदनी पार्टी की ओर शिफ्ट हो जाता है केजरिवाल ने अपने और मोदी के इन वोटों की कॉमनलिटी को समझा इस बार हिंदू बनकर इन वोटों को आसानी से काट ले गाए लेकिन बड़ा सवाल ये है कि केजरिवाल ने जो खेल दिल्ली से शुरू किया है क्या इसका जादू बिहार और बंगाल में भी चल सकता है क्या आब ये हिंदू तुष्टिकरन पूरे देश में देखने को मिलेगा नीतिश कुमार और ममताब एनरजी क्या करेंगे दोनों को मुसल्मानों का एक बड़ा तबगा वोट देता है